हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं sai techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आप लोगों के कई सारे कमेंट आ रहे हैं कि आसूस के i three और आई फाइव लैपटॉप्स के बारे में बताइए, ऐसे लैपटॉप लेकर के आइए जिसके अंदर जो प्रोसेसर है कम से कम I three हो, आई फाइव हो, इस प्रोसेसर के साथ कम से कम बजट में हो, जिसके अंदर हम कोडिंग्स, ग्राफिक डिजाइनिंग्स वगैरह कर सकें, फोटोशॉप, कोरल ड्रा वगैरह लेटेस्ट वर्जन हम चला सकें। मार्केट में शॉप है हमारी या फिर ऑफिस वगैरह है या फिर सारे सॉफ्टवेयर्स हम सीखना चाहते हैं, स्टूडेंट्स हैं, इस टाइप के जितने लोगों का पर्पज़ है एक लैपटॉप के लिए, वो सारे पर्पज़ को दूर करेंगे ये सारे लैपटॉप जिस लैपटॉप की हम बात करने वाले हैं। तो अगर आपकी भी ऐसी कोई इंक्वायरी है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत ही काम की होने वाली है। आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। तो आइए समझते हैं कि वो कौन से लैपटॉप हो सकते हैं। चूंकि मैंने बताया कि इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ और सिर्फ आसूस के लैपटॉप के बारे में बात करेंगे। अब जो भी वीडियोस आएंगी हम कोशिश करेंगे कि वो ब्रांड वाइज हो, जिन लोगों का जो ब्रांड पसंद हो उस ब्रांड का वीडियो देखें और उन्हें समझ में आ जाए कि उस ब्रांड के अंदर खास करके उस बजट के अंदर कौन सा लैपटॉप बेहतर आज के रेट में चल रहा है। तो आइए समझते हैं कि सबसे पहले वो कौन सा लैपटॉप है जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम डाउन से चलते हैं, कम बजट से ऊपर की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे I three. तो बहुत पुराने वर्जन्स की हम बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे लेटेस्ट वर्जन हो, ताकि हम उसे अगले कुछ सालों तक उस पर बेहतर ढंग से काम कर सकें। तो अभी जो ये लैपटॉप है ये है आसूस का वीवोबुक 15, ये 2020 का मॉडल है, लेकिन काफ़ी अच्छा चल रहा है। अगर हम इसके लुक्स की बात करें तो बहुत ही प्यारा लुक है, ग्रे कलर के अंदर ये आता है, दोनों ही साइड से बेजल बहुत ही कम है और बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत लैपटॉप जो है ये आपको नजर आता है। चूंकि ग्रे कलर है तो ऑलरेडी ग्रे कलर के जो लैपटॉप्स होते हैं उनका लुक ही बिल्कुल अलग होता है और काफ़ी थिन है। ये बहुत खास बात है, बहुत ही थिन एंड लाइट वेट है, आप इसको बाय कर सकते हैं। इसके प्रोसेसर की अगर हम बात करें तो I three tenth generation का प्रोसेसर इसके अंदर आपको मिल रहा है, यानी कि I three one double zero five G one processor है, जिसका बेस क्लॉक की बात करें तो वन पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ है और इसको जो है बूस्ट करने के बाद आप थ्री पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ तक लेकर के जा सकते हैं। टू कोर का प्रोसेसर है और ये प्रोसेसर अपने आप में I three के हिसाब से अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा है। डिस्प्ले की बात करें तो फुल एच डी डिस्प्ले 15.6 इंच का इसके अंदर आपको मिल रहा है। Overall thin and light weight है।
फोर जीबी का इसके साथ आपको रैम मिल रहा है और वन टीबी का हार्ड ड्राइव के साथ में आ रहा है। चूंकि बजट कम में इसको मैंने सेलेक्ट करने की कोशिश किया है। बजट इसका बत्तीस हजार से लेकर के चौंतीस हजार के बीच में बना रहता है, यानी कि इस लैपटॉप को बत्तीस से लेकर के चौंतीस तक के बीच में आप इसको बाय कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रेट का बहुत ही उछाल हो रहा है आजकल, तो इस बजट के अंदर अगर आपको मिलता है बत्तीस से चौंतीस हजार के बीच में, तो ये लैपटॉप आप बिल्कुल भी बेफिक्र होकर के बाय कर सकते हैं। ये आपको बेहतर परफॉर्मेंस दे देगा, लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा और बेहतर परफॉर्मेंस की अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप इसके अंदर फोर जी बी का एक और स्टिक लगा लेंगे, एट जी बी कर लेंगे, या फिर एट जी बी का अलग से एक रैम आप इसके अंदर इंक्लूड कर लेते हैं, तो इसका परफॉर्मेंस आपको बहुत बेहतर मिलने लग जाएगा, क्योंकि अभी फिलहाल फोर जी बी के साथ में ये आपको मिलेगा। तो बजट कम है, एक अच्छा प्रोसेसर के साथ चाहिए तो आसूस का ये मॉडल ले सकते हैं, क्योंकि मॉडल भी बहुत प्यारा है। बाकी अपग्रेडेशन के चांसेस आपको मिल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसका रैम बढ़ा करके आठ जीबी तक कर लीजिए और उसके बाद इसके साथ में बेहतरीन परफॉर्मेंस इसका आप जो है ले सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है इससे ऊपर का बजट है, अगर आप आई फाइव में चाहिए, I three में चाहिए, तो फिलहाल आसूस में एक यही मॉडल है जो प्राइस वाइज ठीक है, आगे आप इसको अपग्रेड कर लेंगे। आई फाइव में अगर आपको लेना है तो उसके लिए इसका जो नेक्स्ट मॉडल है वो है आसूस वीवोबुक 14। ये 14 इंच का डिस्प्ले के साथ में है, ये भी 2020 का मॉडल है, लेकिन बहुत ही चल रहा है। लुक वाइज बिल्कुल सेम है, ग्रे कलर भी है इसका। और आई फाइव टेंथ जनरेशन यानी कि I five one zero three five G one processor के साथ में ये आएगा। टेंथ जनरेशन का प्रोसेसर है, 1.0 गीगाहर्ट्ज बेस फ्रीक्वेंसी है इसकी, और बूस्ट करने के बाद 3.6 गीगाहर्ट्ज तक आप इसको लेकर के जा सकते हैं। तो कुल मिला जुला करके आई फाइव टेंथ जनरेशन का एक बहुत ही अच्छा प्रोसेसर जो है इसके साथ में मिल रहा है। जैसा कि मैंने बताया 14 इंच का स्क्रीन है इसका, फुल एच डी स्क्रीन मिल रही है, थिन एंड लाइट वेट है बिल्कुल भी, दोनों साइड से बेजल बहुत ही कम है जो कि इसके लुक्स को बिल्कुल इन्हेंस करता है। 14 इंच का डिस्प्ले के वजह से ये बहुत ही कंपैक्ट लैपटॉप है, लेकिन पावरफुल है, इसमें कोई डाउट नहीं है। एट जी बी का रैम इसके अंदर मिल रहा है और बाकी four G B on board D I M M मिल रहा है, जो कि इसके वर्क को बहुत ही ज्यादा इन्हेंस करेगा। इसको जो बेस्ट बना रहा है वो बना रहा है इसका रैम एट जी बी बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज का रैम है, जो इस लैपटॉप को बहुत ही खास बना देगा, क्योंकि बहुत ही अच्छी फ्रीक्वेंसी के साथ रैम के होने की वजह से इसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा आपको मिलने वाला है। और बाकी जो है रैम इसके अंदर बारह जीबी तक आप जो है बढ़ा सकते हैं, यानी कि इस लैपटॉप के साथ फ्यूचर भी काफ़ी अच्छा है।
आठ जीबी से बारह जीबी लगाने के बाद जो है आप बहुत अच्छा इससे परफॉर्मेंस ले सकेंगे। वन टीबी का हार्ड ड्राइव है और इंटरनल ग्राफिक के साथ में ये आ रहा है। ये आपको मिलेगा इकतालीस से लेकर के तैंतालीस हजार के बीच में ये आपको मिल जाएगा। इस बजट में मिलता है तो आप बिल्कुल बेफिक्र होकर के ये लैपटॉप आप बाय कर सकते हैं। तो ये तो रहा आपका इस बजट तक, इससे ऊपर और जाना है आई फाइव के अंदर ही तो बहुत ही अच्छा कॉन्फ़िगरेशन इस वक्त मिला है एक लैपटॉप का। जो मॉडल की अगर हम बात करें तो वो मॉडल है Asus VivoBook 14, यानी कि 14 इंच का ही स्क्रीन इसके अंदर भी मिल रहा है। प्रोसेसर वही है आपका आई फाइव टेंथ जनरेशन वाला ही जो पिछले मॉडल में था वही है। आठ जीबी का रैम बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाली वही है। खास अगर इसके अंदर है तो वो इसके अंदर है वन टीबी हार्ड ड्राइव के साथ में दो सौ छप्पन जीबी का एस एस डी भी मिल रहा है, यानी कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम चला जाएगा एस एस डी के अंदर, जिसके वजह से आपका परफॉर्मेंस बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगा। इतना ही नहीं, इसके साथ में आपको मिलता है two G B GeForce M X one thirty का ग्राफिक मिल रहा है। टू जी बी ग्राफिक होने की वजह से आप इसके अंदर नॉर्मल गेमिंग भी कर सकते हैं अच्छे तरीके से। अगर वीडियो एडिटिंग्स वगैरह भी करना चाहते हैं, यानी कहने का मतलब यूट्यूब वीडियोस वगैरह भी आप इसके अंदर एडिट करना चाहते हैं तो आप इसमें बेफिक्र होकर के कर पाएंगे। कैमटेसिया वगैरह हो गया, फिल्मोरा वगैरह हो गया, अच्छे से आप इस पर काम कर पाएंगे। तो अगर आपका बजट है पचास से बावन हज़ार का तो आप इस वाले मॉडल को ले सकते हैं, क्योंकि इसका कॉन्फ़िगरेशन बहुत ही प्यारा है, लाइट एंड थिन है, सिल्वर कलर में ये आपको मिलेगा। 1.6 केजी मात्र इसका वेट है, बहुत ही लाइट वेट है ग्राफिक के साथ में, टू जी बी ग्राफिक के साथ में। चूंकि आपको डाटा रखने के लिए वन टी बी हार्ड ड्राइव भी मिल रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स के लिए आपको एस एस डी मिल जा रही है, यानी कि एक ही लैपटॉप के अंदर आपको वो सारे फैसिलिटीज़ मिल जा रही है। तो इस बजट में बढ़े हुए रेट के हिसाब से अगर देखा जाए तो इसका कॉन्फ़िगरेशन बहुत अच्छा है, आप इसको बाय कर सकते हैं। तो ये लैपटॉप आसूस के थे, आप अपने बजट के हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं कि आपके बजट के हिसाब से कौन सा सही है। प्लीज़ आप कमेंट करके बताएं कि आपके बजट के हिसाब से कौन सा लैपटॉप सही है और कौन से लैपटॉप पर वीडियो चाहिए, वीडियो कौन से टॉपिक पर चाहिए, प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपका लाइक हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोज़ लेकर के आता रहता हूँ जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है, उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मिलता है नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।